Hello guys welcome back to Architects World so कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग और helpful video wardrobe for everyone I know हर एक इंसान की अपनी रिक्वायरमेंट होती है अलग अलग चीज़ें होती हैं एंड सबको अपने wardrobe के इंटरनल सेक्शंस बिल्कुल अलग चाहिए। तो अब आप चाहे एक fashion lover हो या फिर एक ऐसे इंसान जो एक फंक्शनल wardrobe ढूंढ रहे हो ट्रस्ट मी ये एक ऐसी wardrobe है जो सबकी रिक्वायरमेंट पूरी फुलफिल करने वाली है। हमने आज चारों एज ग्रुप कवर करे हैं, यानी कि toddlers teenagers adults and seniors एक ऐसी wardrobe जो इन चारों कैटेगरी में इजीली फिट इन हो सकती है, बस थोड़े बहुत चेंजेस करने होंगे। तो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। Now let's start with the video तो गाइस सबसे पहले ना जब भी हम wardrobe का सेक्शन डिसाइड करते हैं इंटरनल्स डिसाइड करते हैं तो हमें दो फैक्टर्स का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है। फ़र्स्ट होता है स्पेस कि आपके रूम में कितना स्पेस है, आपकी wardrobe कितनी बड़ी बनने वाली है। I know हर किसी के अपने अलग अलग स्पेस निकलेंगे, उसके अकॉर्डिंग आप अपने इंटरनल सेक्शंस मैनेज कर सकते हैं। आ, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी wardrobe की कितनी लेंथ होने वाली है एंड कितनी हाइट होने वाली है। सेकेंड होता है रिक्वायरमेंट I know हर किसी की अपनी अलग रिक्वायरमेंट होगी तो आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स को हमेशा एक पेन पेपर पे नोट डाउन करना है कि आपको किस टाइप के कपड़े वहाँ पे रखने हैं। सपोज़ कपड़े आपको रखना कैसे पसंद है, फोल्ड करके कि हैंगिंग करके। If hanging कपड़े हैं तो किस साइज़ के हैं। सपोज़ आप एक गर्ल हो तो कैसे कपड़े, क्या वो फ्लोर लेंथ के कपड़े हैं या फिर उनकी लेंथ तीन फीट की है, चार फीट की है। तो थोड़ा सा एक आइडिया आपके माइंड में होना चाहिए कि वो किस टाइप की ड्रेसेस हैं, लॉन्ग ड्रेसेस हैं, फ्लोर लेंथ ड्रेसेस हैं या फिर कोई मिड ड्रेस है कि वो जो ईजिली उनके लिए चार फीट का स्पेस बहुत रहेगा। तो आपको वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। एंड एसेसरीज हैं कि सपोज वॉचेज हैं, नेकलेसेस हैं एंड रिंग्स हैं कि वो आपको कहाँ पे रखनी है। अगर wardrobe के अंदर जानी है तो उसको कितना स्पेस चाहिए, मतलब कि कैसे रखनी है, क्या बॉक्स के साथ रखनी है या फिर उसका एक अलग से आपको कस्टमाइज ड्रॉअर बनवाना है। तो वो सारी बातें आपको हमेशा एक पेपर पे नोट करनी है। And last not the least कि आपको अपने wardrobe के अंदर शू ड्रॉअर चाहिए या नहीं चाहिए। अब I know हर इंसान की अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। कई लोग प्रेफर करते हैं कि wardrobe के अंदर ही एक शू का ड्रॉअर हो और कई लोग प्रेफर करते हैं कि ना हो। तो आपको ये वाली चीज भी अपनी wardrobe के लिए लिखनी है। सो, अब सीधा चलते हैं wardrobe सेक्शन के ऊपर। तो स्क्रीन पे आपको तीन wardrobe दिखाई दे रही होंगी। तो जो ये तीन wardrobe है मेरे अकॉर्डिंग ये परफेक्ट है, ये किसी भी एज ग्रुप में आसानी से फिट इन हो सकती है। तो हमने क्या किया हुआ है, अगर मैं बात करूँ फर्स्ट सेक्शन की तो मैंने नीचे एम्प्टी स्पेस छोड़ा हुआ है शूज़ के लिए। अब आप चाहे एम्प्टी स्पेस छोड़ लो या फिर आप एक ड्रॉर बना लो। उसके बाद हमने दिए हुए तीन ड्रॉर्स। तो अगर मैं बात करूँ एक बेसिक wardrobe की ना, तो पहले क्या होता था, नीचे एक शू ड्रॉर है, देन शेल्फ है, देन एक और ड्रॉर है, देन हमारे पास हैंगिंग का स्पेस है। लेकिन जो ये बीच वाली शेल्फ है ना यार, इसको यूज करना थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको बार बार झुकना पड़ता है या फिर आपको प्रॉपर एक टाइम चाहिए कि यार बैठो देखो कि वहां पे आपने क्या रखा हुआ है, तो वो बहुत ही टाइम वेस्ट है। तो अक्सर हम क्या करते हैं, वहां पे ऐसी चीजें रखते हैं जो हम बहुत कम यूज करते हैं या फिर जो हमें नाइट में यूज करनी चाहिए, बस टाइम हो। तो इट मीन्स ना हमने wardrobe का एक सेक्शन बिल्कुल वेस्ट किया हुआ है, उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो ही नहीं रहा है। तो, तो हमने इस wardrobe में वही चीज कवर करी है। अगर मैं अपने जो मेरे शेल्फ हैं उसको रिप्लेस कर दूं मूविंग ट्रे से या फिर मूविंग ड्रॉर से, तो चीजें और इजी हो जाती है। अब आप इस स्पेस का बेटर यूज कर सकते हो बिकॉज अब आपको सिर्फ पुल करके खोलना है एंड आप इजीली देख सकते हो कि आपने यहाँ पे क्या रखा हुआ है। एंड गाइस इसमें कोई कॉस्ट भी इंक्रीज नहीं होनी, बस एक ही कॉस्ट इंक्रीज होगी जो कि है आपके चैनल्स की, बिकॉज नॉर्मल वुड का प्लैंक है तो आई थिंक बहुत मिनिमम कॉस्ट है। लेकिन ये जो wardrobe है आपको लॉन्ग टर्म तक यूज करनी है। आई नो इंडियंस ना, लाइक इंडियन क्या कोई भी एज ग्रुप हो, हम लोग बार बार वार्डरोब्स नहीं बनवाते हैं। अगर जो wardrobe बन गई तो शायद ये wardrobe हमें सालों तक चलानी है, तो वो अगर मैं सोचूं तो एक चैनल की कॉस्ट बहुत छोटी कॉस्ट है। तो अब ये जो तीन ड्रॉर्स हैं आप इजीली यूज कर सकते हो। उसके बाद हमने दिया है हैंगिंग का स्पेस एंड देन ऊपर एक लॉफ्ट है। अगर मैं सेंटर वाले की बात करूं तो वहां पे हमने साइड में पूरे शेल्फ्स दिए हैं एंड नीचे स्पेस छोड़ा है आ, मेरे फ्लोर लेंथ कपड़ों के लिए या फिर मिडीज के लिए, एंड ऊपर मैंने एक और शेल्फ दी है एंड थर्ड मैंने सेम रिपीट करी है फर्स्ट के जैसे। तो ये हमने बेसिक एक सेक्शन बनाया है एंड हमारे अकॉर्डिंग ना ट्रस्ट मी ये हर एक एज ग्रुप इजीली यूज कर सकता है, बस कुछ चेंजेस उसे करने पड़ेंगे। अगर मैं बात करती हूँ toddlers की, तो जो toddlers हैं उनके क्या सामान होता है, लाइक कपड़े होते हैं। अगर वो फोर टू फाइव मंथ का है तो ऑफकोर्स कुछ कुछ ऐसे शूज होंगे जो चलने वाले नहीं, तो नॉर्मल शूज जिसको हम बोलते हैं वो होंगे, देन डाइपर्स होंगे, देन बॉटल्स होंगी एंड सम टॉयज होंगे। तो अगर मैं बात करूँ फर्स्ट सेक्शन की, तो सपोज हमारे पास नीचे अगर जो ड्रॉर है, आई थिंक आप उसमें कुछ ऐसे टॉयज रख सकते हो जो आपको यूज अभी नहीं करने। सपोज कुछ टॉयज हैं जो बच्चे के वन साल के बाद काम आने, तो वो टॉय वहां पे जा सकते हैं। बाकी जो तीन ड्रॉर्स हैं उनमें आप इजीली उनके डाइपर्स या फिर कुछ जो फोल्ड वाले कपड़े हैं वो अरेंज कर सकते हो एंड जो टॉयज जो अभी यूज में आ रहे हैं आप वो अरेंज कर सकते हो एंड जो क्रीम्स एंड ऑल होती है आप एक ड्रॉर में वो आसानी से रख सकते हो एंड जो कपड़े हैंग करने वाले हैं उन्हें आप हैंग कर सकते हो एंड जो कुछ ऐसे कपड़े होंगे जो अभी उनको नहीं आ रहे होंगे तो उनको आप ऊपर लॉफ्ट में रख सकते हो। तो जो ये फर्स्ट wardrobe है बिल्कुल आइडियल है टॉडलर के लिए। एंड मैं बात करूं सेकंड की, तो सेकंड wardrobe को भी आप इजीली यूज कर सकते हो toddlers के लिए। ऑफकोर्स इसमें ड्रॉर नहीं है तो आप अपने लिए यहाँ ड्रॉर्स ऐड कर सकते हो, वरना जो शेल्फ्स हैं उनमें फोल्ड हुए कपड़े रख सकते हो एंड अगर कोई गर्ल चाइल्ड है तो कुछ फ्रॉक्स हैं या फिर ड्रेसेस हैं जो प्रॉपर हैंग करनी है, प्रॉपर स्पेस चाहिए, तो उसको आप ना ये हैंगिंग वाला स्पेस दे सकते हो। एंड ऑफकोर्स टॉडलर है तो इतना बड़ा स्पेस नहीं चाहिए, तो उसके लिए आप यहाँ पे नीचे ना एक और हैंगिंग रॉड लगा सकते हो, तो आपके पास हैंगिंग का स्पेस डबल हो जाएगा एंड चीज़ों का अच्छे से यूज कर पाओगे। तो आप toddlers के लिए ये वाली जो wardrobe है बहुत ईजिली यूज कर सकते हो। अब आते हैं टीनेजर्स पे, तो टीनेजर्स के लिए हमारे पास क्या क्या आता है? लाइक कपड़े होते हैं, एसेसरीज होती हैं, शूज़ होते हैं एंड बुक्स होती है। तो गाइस अगर आपका जो टीनेजर वाला बच्चा है उनकी बुक्स है तो ड्रॉर में या शेल्फ में उनकी बुक्स ईजिली यूज़ हो सकती हैं। जो भी स्टेशनरी का सामान है उसमें आप ईजिली उनकी बुक्स रख सकते हो। एंड अगर बॉय है तो कपड़े हैंग हो सकते हैं, फोल्ड हो सकते हैं। एंड अगर गर्ल है उनको मिडीज पहननी है या स्कर्ट पहननी है या कोई फ्लोर लेंथ ड्रेस पहननी है तो भी उसके लिए प्रॉपर हैंगिंग स्पेस है। एंड आपको अगर नहीं पसंद कि हैंग करना है तो आप यहाँ पे नॉर्मल शेल्फ और ड्रॉर से ये एरिया कवर कर सकते हो ताकि ये wardrobe आपके लिए और ज़्यादा यूजफुल हो जाए। जो फर्स्ट ड्रॉर है उसे आप प्रॉपर एसेसरीज का ड्रॉर बना सकते हो। सपोज आपकी वॉचेज हैं, ग्लासेस हैं या फिर गर्ल है तो कुछ ज्वेलरी है, तो उसके लिए आप प्रॉपर अपने फर्स्ट ड्रॉर को कस्टमाइज कर सकते हो। एंड सेकेंड ड्रॉर में अपने अंडरगारमेंट्स को ईजिली स्टोर कर सकते हो। तो अगर टीनेजर भी हो तो भी आपके लिए इंटरनल सेक्शन बिल्कुल परफेक्ट है। एंड मैं बात करूं अगर अडल्ट की, सपोज एक कपल है, हस्बैंड एंड वाइफ है, तो उनके लिए भी ये wardrobe बिल्कुल परफेक्ट है। आपकी जो फर्स्ट wardrobe है उसमें आपके हस्बैंड के कपड़े इजीली आ सकते हैं। नीचे शूज़ हो गए, देन ड्रॉर्स में उनके फोल्ड हुए वाले टी शर्ट्स आ गई या फिर लोअर्स आ गए, एक में उनके अंडरगारमेंट्स, उनकी एसेसरीज आ गई एंड ऊपर उनके कपड़े हैंग हो सकते हैं। एंड कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ओकेजनली यूज होती हैं उनको आप लॉफ्ट में रख सकते हो। अगर आपकी वाइफ है तो वाइफ के कपड़े क्या होते हैं, फोल्ड वाले कपड़े आपके शेल्फ में आ सकते हैं। एंड जो वो कुछ ड्रेसेस ऐसी होती हैं जो हम लोग वेयर करते हैं लाइक लॉन्ग ड्रेसेस, तो उसके लिए प्रॉपर हैंगिंग स्पेस है जो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज भी करवा सकते हो। इनकी लेंथ को अपने अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर सकते हो। एंड जो एक और wardrobe है थर्ड वाली, उसको भी आप वैसे ही सेम वे में यूज कर सकते हो। लाइक अगर वाइफ को यूज करनी है तो प्रॉपर तीन से चार ड्रॉर्स हैं, अलग अलग चीज़ों के लिए यूज कर सकते हो, शूज के लिए यूज कर सकते हो। इट्स अप टू यू कि आपको कैसे यूज करनी है, लेकिन आपके लिए पूरा अच्छा खासा स्पेस है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, ये नॉर्मल wardrobe से ज़्यादा स्पेस है इसके अंदर एंड इसका आप ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल कर पाओगे। एंड ऑफकोर्स अगर मैं बात करूं अडल्ट्स की, तो अडल्ट्स में क्या होता है वो लोग झुक नहीं सकते, तो उनके लिए ड्रॉर्स सबसे ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। वो इस केस में ना पूरी wardrobe को ईजिली यूज कर पाएंगे। एंड अडल्ट्स की भी सेम ही चीज़ें होती हैं, लाइक क्लोथ्स हो गई, एसेसरीज हो गई एंड शू हो गया। तो यहाँ पे इन तीनों के लिए प्रॉपर स्पेसेस है। तो आज जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि हमें बहुत ही मिनिमम चेंजेस करने पड़ेंगे, लेकिन ये wardrobe चारों एज ग्रुप इजीली यूज कर सकते हैं। तो मेरा आज का मोटिव ही यही था इस वीडियो बनाने का कि हम आपको एक ऐसा सेक्शन दे पाए wardrobe का कि आपका जो स्टोरेज है वो बढ़ जाए एंड जो आपका wardrobe है वो बिल्कुल क्लटर फ्री निकले। तो trust me guys, you can take the screenshot and end में मैं इसका प्रॉपर आपको डायमेंशंस भी प्रोवाइड कर दूंगी। आपकी ये एक सिंगल wardrobe ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी एंड ये एक ऐसी wardrobe है, मैंने बहुत माथा मारने के बाद इस पॉइंट पे पहुंची हूँ कि एक ऐसी wardrobe है जो हर एक एज ग्रुप यूज कर सकता है एंड टाइप ऑफ पर्सन भी इसको इजीली यूज कर सकता है बिकॉज इसमें सब कुछ है। लाइक फोल्ड के लिए प्रॉपर स्पेस है एंड ड्रॉर्स प्रॉपर हैं एंड हैंगिंग के लिए प्रॉपर स्पेस है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है एंड आई थिंक मैं रिकमेंड कर सकती हूँ कि आप अगर नई wardrobe बनवा रहे हो या सोच रहे हो तो आप ये सेक्शन अपने लिए चूज कर सकते हो, आपको कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा। So guys that's all for the video. अगर वीडियो अच्छी लगे एंड हेल्प मिले थोड़ी सी भी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you guys for watching and video के एंड में आपको इसकी डायमेंशन मिल जाएगी। Thank you guys, keep loving, keep supporting. Thank you guys for watching.